हेलो गाइस तो कैसे हो आप लोग? I just hope एकदम मस्त और बिंदास हो गए। तो आज मैं आपको दिखा रही हूँ, इसमें क्या है ना, इतवार होता है हमारे यहाँ, एतवार पुजा होता है, आपके यहाँ भी होता ही होगा। माना जाता है कि जिस भी लोगों ने छठ किया है वो इतवार व्रत करते हैं। ये संडे को होता है और सूर्य भगवान की उपासना पूजा की जाती है। तो mummy papa सबसे पहले पूजा करने के लिए स्टार्ट किए थे और सारा वो पांच जगह टीका फूल और जो भी चीज़ें हैं वो करते हैं पापा, और मम्मी भी साथ साथ दोनों मिल करके पूजा कर रहे हैं। हुमाद जलाने के बाद अगरबत्ती जला रहे हैं। जैसे नॉर्मल पूजा होता है ना हिंदू धर्म में, वैसे जो है वो पूजा किया जा रहा है। उस पूजा के बाद, उस पूजा करने के बाद जो है वो खरना होता है। और खरना में जो प्रसाद इस पर होता है ना, वो चावल का खीर ना होकर के क्या होता है, मैं आपको आगे दिखाती हूँ। पापा सूर्य भगवान को जो है वो आरती कर रहे थे और मम्मी भी इसके बाद आरती करती हैं। और उसके बाद जो पूजा का चीज़ें हैं मैं आपको दिखा रही हूँ। और खरना में देखिए आप चूड़ा, गुड़ और साथ ही साथ दूध मिलाकर कि ये होता है इस बार का खरना का, यानी प्रसाद जो खाना हो कह सकते हो आप प्रसाद, वो यही होता है चूड़ा दूध का। खीर नहीं होता है चावल का, बल्कि चूड़ा दूध और गुड़ यानी मिठा, इससे जो है वो खरना का प्रसाद तैयार होता है। और पूजा आरती करने के बाद, भोग लगाने के बाद भगवान जी को अपने खुद से खाया जाता है। भगवान को पहले भोग लगा दो, उसके बाद जो है वो खुद ग्रहण किया जाता है। पापा मम्मी प्रणाम कर रहे हैं पूजा के बाद लास्ट में, और उसके बाद उनका खरना यानी प्रसाद ग्रहण करना स्टार्ट हो जाता है। दोनों मिलकर के आप देख रहे होगे पूरा बहुत सारे एक थाली है, लेकिन वो पूरा खाते नहीं है। देखो छठ के टाइम में भी उनकी थाली देखोगे ना पूरा भरा रहता है, फुल रहता है, लेकिन ये लोग उतना पूरा पता नहीं क्यों लेते हैं, खा तो नहीं पाते हैं। एक्चुअली ये इसलिए लिया जाता है कि प्रसाद के रूप में बाकी जो बच्चे वहाँ पे बैठे हैं उन सबको वहाँ पे दिया जा सके। तो उसके बाद फिर हम लोग भी प्रसाद ग्रहण करते हैं। तो हम लोग प्रसाद खाएंगे और देखो परी पहले से प्रसाद खाएंगे प्रसाद खाएंगे कर रही है, तो हमने सोचा कि चलो पहले इसी को खिला दिया जाए। और ये मस्त एकदम खा रही है, आप देख रहे होगे उनका बचा हुआ जूठा हमारे लिए प्रसाद हो जाता है। तो कुछ इस तरह से हमारे यहाँ हमारे हिंदू धर्म में पर्व त्योहार होता है। चलो आज के लिए इतना ही, टेक केयर, बाय।